और चलिए अब खबरें विस्तार से आपको दिखाएंगे। भोपाल से खबर आ रही है, फिर कर्ज लेगी अब एमपी सरकार। दो किश्तों में 5000 करोड़ का कर्ज लेगी सरकार। बता दें 2500 करोड़ का कर्ज 12 साल के टेन्योर पर, 19 साल के टेन्योर पर 2500 करोड़ का कर्ज लेगी सरकार। तो कर्ज को लेकर सरकार ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। तो अलग अलग टेन्योर पर ये आधा आधा कर्ज लिया जाएगा। बता दें ये 2500 करोड़ का कर्ज 12 साल के टेन्योर पर और 19 साल के टेन्योर पर 2500 करोड़ का। राहुल सिंह राठौर हमारे सहयोगी लाइव जुड़ गए हैं अधिक जानकारी के लिए। राहुल, फिर से एमपी सरकार कर्ज लेने जा रही है, जानकारी दीजिएगा।
देखिए, बिल्कुल एमपी सरकार फिर से कर्ज लेने जा रही है करोड़ों का। 2500 करोड़ 2500 करोड़ ये दो टेन्योर में कर्ज लिया जाएगा और 24 सितंबर को ये राशि बताया जा रहा है कि सरकार को मिलेगी। देखिए, मध्य प्रदेश सरकार पर लगातार कर्ज बढ़ता जा रहा है और अब क्योंकि विकास के कार्य भी मध्य प्रदेश में गति में देखने को मिल रही है विकास के कार्यों की, लेकिन कर्ज भी एक तरफ बढ़ता जा रहा है। अगस्त माह में भी लगभग दस हजार करोड़ का कर्ज जो है एमपी सरकार ने लिया था।
हम्म।
अब कुल पंद्रह हजार करोड़ का ये कर्ज अगर चौबीस सितंबर को राशि मिल जाती है तो पंद्रह हजार करोड़ का ये जो कर्ज है इस साल का वो सरकार पर हो जाएगा।
हम्म।
देखिए, इससे पहले भी तीन लाख करोड़ से अधिक का जो कर्ज है वर्ष 2023 में सरकार पर था, लेकिन अब वर्ष 2024 का ये एक और नया कर्ज ये लगातार बढ़ता जा रहा है।
हम्म।
देखिए, मध्य प्रदेश सरकार विकास के कार्यों पर भी लगातार ध्यान दे रही है, क्योंकि उद्योगपतियों से चर्चा कर रही है, कई निवेश मध्य प्रदेश में आने वाले हैं। तो देखिए, शासन की कई योजनाएं हैं जो जन जन तक पहुंचाना होती है, उसी की मंशा अनुसार, मुख्यमंत्री की मंशा अनुसार जो योजनाएं लोगों तक पहुंच पाए, जन जन तक पहुंच पाए, उसी को ध्यान में रखते हुए माना जा रहा है कि ये कर्ज लिया लिया है।
हम्म। हम्म।
और अब देखना होगा कि चौबीस सितंबर को जब ये राशि शासन के पास पहुंच जाएगी तो क्या कुछ कार्य आने वाले समय में और देखने को मिलेंगे।
ठीक, चलिए, बहुत शुक्रिया राहुल ये जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए।